आज हम देखेंगे आलेखों के अनुप्रयोग से जुड़े कुछ और उदाहरण। रेलगाड़ी एक प्रातः आठ बजे शहर ए से शहर बी के लिए रवाना होती है। रेलगाड़ी दो प्रातः नौ बजे शहर बी के लिए रवाना होती है। दोनों रेलगाड़ियों की यात्राओं को आलेख के रूप में प्रदर्शित किया गया है। आलेख को पढ़कर निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर ज्ञात कीजिए। दोनों रेलगाड़ियाँ किस समय पर एक साथ आई? दोनों रेलगाड़ियों के लिए खींचे गए आलेख प्रातः 10 बजे एक दूसरे को मिलते हैं, जिससे यह पता चलता है कि दोनों रेलगाड़ियाँ प्रातः 10 बजे एक साथ आई होंगी। रेलगाड़ी एक यात्रा के दौरान कितने समय के लिए रुकी थी? रेलगाड़ी एक का आलेख प्रातः 10 बजे से प्रातः दस बजकर बयालीस मिनट तक एक क्षैतिज रेखा है, यानी कि इस समय के दौरान रेलगाड़ी एक द्वारा तय की गई दूरी में कोई परिवर्तन नहीं हुआ है। इसलिए हम कह सकते हैं कि रेलगाड़ी एक यात्रा के दौरान प्रातः 10 बजे से प्रातः दस बजकर बयालीस मिनट तक रुकी थी, यानी कि बयालीस मिनट के लिए रुकी थी। प्रातः 10 बजे रुकने के पहले रेलगाड़ी एक की चाल क्या थी? रुकने से पहले रेलगाड़ी एक ने दो घंटों में 100 किलोमीटर की दूरी तय की है। इस तरह से रुकने से पहले की रेलगाड़ी एक की चाल थी 100 किलोमीटर प्रति दो घंटे बराबर 50 किलोमीटर प्रति घंटा। जब रेलगाड़ी दो शहर बी पहुँच गई, तब रेलगाड़ी एक शहर बी से कितनी दूरी पर थी? रेलगाड़ी दो दोपहर 12 बजे शहर बी पहुँच गई। इस समय रेलगाड़ी एक ने 190 किलोमीटर की दूरी तय कर ली थी। इसलिए वह शहर बी से 300 किलोमीटर ऋण 190 किलोमीटर बराबर 110 किलोमीटर की दूरी पर थी। अगला उदाहरण, एक लीटर दूध का मूल्य चालीस रुपए है तो दो, तीन, चार और पाँच लीटर दूध के मूल्य को एक रेखा आलेख यानी लाइन ग्राफ के रूप में प्रदर्शित कीजिए। यदि एक लीटर दूध का मूल्य चालीस रुपए है तो दो लीटर दूध का मूल्य है अस्सी रुपए, तीन लीटर दूध का मूल्य है एक सौ बीस रुपए, चार लीटर दूध का मूल्य है एक सौ साठ रुपए और पाँच लीटर दूध का मूल्य है दो सौ रुपए। इन आंकड़ों को हम इस प्रकार सारणीबद्ध करेंगे। अब हम सारणी के लिए रेखा आलेख खींचेंगे। वर्गांकित कागज़ पर दो परस्पर लंब रेखाएँ, यानी परपेंडिकुलर लाइंस खींचेंगे। क्षैतिज रेखा x अक्ष है और ऊर्ध्वाधर रेखा y अक्ष है।
इसके बाद हम x अक्ष पर स्वतंत्र चर यानी कि दूध की मात्रा दर्शाएँगे। X अक्ष के लिए एक इकाई बराबर एक लीटर पैमाना लेंगे। Y अक्ष पर आश्रित चर यानी कि दूध का मूल्य दर्शाएँगे। Y अक्ष के लिए एक इकाई बराबर चालीस रुपए पैमाना लेंगे। तालिका से ज्ञात होता है कि सबसे अधिक दूध का मूल्य दो सौ रुपए है, इसलिए हम y अक्ष पर दूध का मूल्य दो सौ रुपए पर समाप्त करेंगे। अब हम पैमाने के अनुसार बिंदु अंकित करेंगे। एक लीटर दूध का मूल्य चालीस रुपए है, इसलिए हम x अक्ष से एक इकाई दाईं ओर चलेंगे और फिर एक इकाई ऊपर की ओर चलेंगे। अब इस स्थान पर एक बिंदु यानी कि निर्देशांक एक चालीस अंकित करेंगे। दो लीटर दूध का मूल्य अस्सी रुपए है, इसलिए हम x अक्ष से दो इकाई दाईं ओर चलेंगे और फिर दो इकाई ऊपर की ओर चलेंगे। अब इस स्थान पर एक बिंदु यानी कि निर्देशांक दो अस्सी अंकित करेंगे। इसी प्रकार हम निर्देशांक तीन एक सौ बीस, चार एक सौ साठ और पांच दो सौ भी अंकित करेंगे। इसके बाद हम सभी बिंदुओं को रेखाखंडों से जोड़ेंगे। हमने दूध की मात्रा और दूध के मूल्य को रेखा आलेख के रूप में प्रदर्शित किया है। निर्मित आलेख एक रैखिक आलेख है, यानी कि लीनियर ग्राफ है। आलेख से हमें ज्ञात होता है कि जैसे दूध की मात्रा बढ़ रही है, वैसे ही मूल्य भी बढ़ रहा है। इसलिए यह आलेख दो समानुपात राशियों की स्थिति को दर्शा रहा है। आज हमने देखे आलेखों के अनुप्रयोग से जुड़े कुछ और उदाहरण।